हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हंगेरी में स्टूडेंट वर्क के बारे में या हंगेरी में स्टूडेंट कितना काम कर सकते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एज अ स्टूडेंट हंगेरी में आप पर वीक कितने आवर्स काम कर सकते हैं, पूरे साल में आप कितना काम कर सकते हैं। हम ये भी बात करेंगे कि किस किस तरीके के jobs हैं। हम ये भी बात करेंगे कि आप कितना अर्न कर सकते हैं लीगली एज अ स्टूडेंट काम करके। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरा पर्पस है आपको 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं हंगेरी में एज अ स्टूडेंट आप कितना काम कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि कितना काम कर सकते हैं। एज अ स्टूडेंट आप हर हफ्ते 24 आवर्स काम कर सकते हैं लीगली। और इसके साथ ही अगर सपोज़ करिए आपका सेमेस्टर नहीं चल रहा है तो आप फुल टाइम भी काम कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर हम कोट करें जैसे स्टडी इन हंगेरी वेबसाइट को, तो उनका कहना है, जो ऑफिशियल वेबसाइट भी है जो टेम्पस फाउंडेशन मैनेज करता है, जो कहती है कि स्टूडेंट 24 आवर्स पर वीक काम कर सकते हैं। इसके अलावा 66 डेज़ फुल टाइम काम कर सकते हैं और या फिर 90 डेज़ काम कर सकते हैं। तो अगर हम इसको रफली बोलें तो आप अपने सेमेस्टर के दौरान 24 घंटे हर हफ्ते काम कर सकते हैं और जब आपकी छुट्टियां हों तो आप फुल टाइम काम कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस किस तरीके के jobs मिल सकते हैं स्टूडेंट्स को। देखिए, मैं खुद हंगेरी में पढ़ चुका हूँ और मैं बहुत जगह जाता हूँ जहाँ पे स्टूडेंट्स काम करते हैं। बेसिकली स्टूडेंट्स काम करते हैं रेस्टोरेंट्स में, जहाँ पे मैंने काम करते हुए देखा है। स्टूडेंट्स को मैंने काम करते हुए देखा है ग्रॉसरी स्टोर्स में। इसके अलावा स्टूडेंट्स को मैंने काम करते हुए देखा है फैक्ट्रीज़ में। स्टूडेंट्स कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, आईटी एनेबल्ड इंडस्ट्री में काम करते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स फूड डिलीवरी का भी काम करते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी स्किल्स क्या हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपको लैंग्वेजेस आती हैं, जैसे अंग्रेज़ी आपकी अच्छी है और उसके साथ कोई और लैंग्वेज आती है, जर्मन आती है, तो फिर आपको थोड़ा सा ऐसा जॉब मिल सकता है जो आप कंफर्टेबली कर सकें, मतलब एयर कंडीशन ऑफिस में बैठ के। और अगर आपका आईटी बैकग्राउंड है तो भी आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। अगर ये बैकग्राउंड नहीं है तो आप आमतौर पे रेस्टोरेंट्स में काम कर सकते हैं। और हंगेरी में इनफैक्ट जो सबसे बड़ा चैलेंज है, ये यूरोप में और कंट्रीज़ में भी है, वो है लैंग्वेज का।
तो बेसिकली अगर आप लैंग्वेज सीख सकते हैं हंगेरियन तो आपको एम्प्लॉयमेंट के चांसेस बढ़ जाएंगे। मैंने जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं खासकर उनको जैसे मैं बता चुका हूँ ग्रॉसरी स्टोर पे काम करते हुए देखा है, खासकर इंडियन ग्रॉसरी स्टोर पे। मैंने स्पार में या फिर टेस्को में इंडियंस को काम करते हुए नहीं देखा है, क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है। रेस्टोरेंट्स में काम करते हुए देखा है, मेनली इंडियन रेस्टोरेंट में। इसके अलावा टूर एजेंसीज़ में काम करते हुए देखा है। अब जैसे hop on hop off buses चलती हैं तो उसके टिकट सेल करते हुए मैंने इंडियंस को देखा है। इसके अलावा कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, फैक्ट्रीज़ में भी काम करते हैं इंडियन स्टूडेंट्स, फूड डिलीवरी का भी काम करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आप कितना अर्न कर सकते हैं। देखिए, मैं कहूँगा कि आप यहाँ पे हंगेरी में अगर आप 24 घंटे हर हफ्ते काम कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आपकी स्टडी आपको अलाउ करे, तो आप तकरीबन डेढ़ लाख हंगेरियन फ़ॉरेन से लेके दो लाख हंगेरियन फ़ॉरेन तक कमा सकते हैं। मैं एवरेज बोलूँगा, ज़्यादा भी कमा सकते हैं, लेकिन इसमें आपका बेसिकली ख़र्चा निकल जाएगा रहने खाने पीने का, और फ़ीस शायद आप नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि फ़ीस वेरी करती है। जैसे फॉर एग्जांपल बिज़नेस स्टडीज़ या आर्ट्स के जो प्रोग्राम है, अगर हम कम से कम फ़ीस की बात करें तो तकरीबन साढ़े तीन हज़ार यूरो पर एनम होती है। तो वो शायद आप निकालें, लेकिन अगर सपोज़ करिए आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं जहाँ पे फ़ीस छः हज़ार यूरो के करीब है, तो आप फ़ीस नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि हंगेरी में स्कॉलरशिप्स भी हैं, उस पर हम अलग से वीडियो करेंगे। वैसे ऑलरेडी मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं। तो आ, मैं कहूँगा कि आप आ, अपनी फ़ीस नहीं निकाल सकते हैं, आ, मतलब इन जनरल, तो आपको फैमिली सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। और आ, मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ, कईयों का ये कहना है जो बोल्ट में काम करते हैं वो ढाई तीन लाख हंगेरियन फ़ॉरेन तक कमा लेते हैं, लेकिन अगेन वो हर एक नहीं कमा सकता है, चैलेंजेस हैं। अब टैक्स का भी मुझे ऐसा बताया गया है कि अगर आप 25 साल से कम के हैं तो टैक्स लाइबिलिटी नहीं होती है। अदरवाइज़ जो भी आपकी इनकम होती है हंगेरी में बेसिकली या तो इनकम जिसे नेटो या ब्रूटो बोला जाता है, ग्रॉस में या इन हैंड, अब जितना आपकी ग्रॉस होगी उससे तकरीबन आप लगा लीजिए कि आपको सेवेंटी परसेंट ही मिलेगी। अगर सपोज़ करिए कोई आपको दो लाख बोलता है तो आपके हाथ में जब इनकम आएगी वो करीब एक चालीस के करीब होगी। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर आपके कोई और सवाल है हंगेरी में स्टूडेंट jobs के बारे में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आने वाले टाइम में वीडियोस भी करूंगा कि आपको हंगेरी में स्टूडेंट जॉब कैसे मिल सकता है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.